इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा पांच दिसंबर को मराठा तरक्याती कमिटी को मनजूर रकम की मौहालिफत में करनाटक बंद का एलान किया गया है करनाट तंजिमों का बंद कामियाब होगा या नहीं ये एक सवाल तकरीबन बिलगाम शहर और अतराफ के अवाम के सामने है क्योंकि मराठा समाज के तरक्य के लिए रियासत की जानिब से पचास करोड रुपे मंजूर किये गए हैं लिहाजा मुक्तलिफ करनर तंजिमों को एतराज है और इनका कहना है कि जो मराठी माच रहा हमेशा महराष्ट की पुष्टपना ही करता इनको महस सियासी मुफात हा हुमत को लॉक्डाउन के वक्त कंणर शेहरियों को दिखती तो शायद हम रोज मर्रा की चीज़ों के लिए ना तड़पते ना मरते कहने का मतलब यह है कि महराठा समाज इसे लालच कह रहा है वहीं बेलगाम शहरी हमेशार रियासत की मुखानफत में मराठी ज़वान की ब परबानियों के सामने कुछ हैसियत नहीं रखती है उन्होंने यह भी कहा कि हमारा तनासा सिर्फ मराठी जबान को लेकर है और बेलगाम को महराष्ट का इससा बनाना हमार मक्चत है कुछ तंजीवों ने हुकुमत के इस फैसले को इसलिए भी रद किया हुआ है कि नासिप म में लेने की मांग किये लियाजा अगर 500 क्रोड की इंदाद देते हैं तो मराठा या लिंगायत को इसकी जूरूत नहीं है यह सियासी मुफात हासिल करने के लिए महज लालच है ऐसा भी कहा अगर इनकी मांद को कभूल नहीं किया तो आने वाले इंतखाबात में अवाम करेगी ऐसा इशारा भी दिया अब जब कंणर तंजीमों की जानिब से एडरोपा हुकूमत को 50 करोड के मराठा माशरा तरक्यती इंदाद मंजूर की है इसे वापिस लेने का मुतालबा किया जा रहा है अब इसी दिन रियासत की जानिब यानिके 5 दिसंबर को रियासत की ज बज़ुआहत है सिवाई भाजपा कारकुनान के मराठी और कंणर नाराज नजरा रहें पांस तारीक का बंद क्या असरदार होगा या नहीं यह तो कंणर तंजीमों की शिद्धप पर ही देखा जा सकता है भाजपा रियासत में हो या मरकज में हो किसी फिजूल मसले को इतना तूल देती है कि अवाम असरद मुतों से ही सवाल खड़े करने के बज़ाए फिजूल में ही उलचकर रहे जाती है लिहाद लव जहाद की जूटी कहानियां घड़कर मुस्लिम माशरे को निचाना बनान कुछ रियासतों में अगर मुसलिम लड़का हिंदू लड़की से शादी करता है तो पांच साल की सजा तक का प्राविदान रखा गया है यह अगर मुसलिम लड़की हिंदू लड़के से शादी करती है तो घर वापसी और अगर मुसलिम लड़का हिंदू लड़की से अधे करनाटक हाई कोट ने हुकूमत करनाटक की तरफ से लवजिहाद के मुतालिक कानून लाने के तैयारी के दर्मयान हुकूमत के साथ हिंदुत वा तंजीमों को भी जबर्दत जटका देते हुए यह पैसला सुनाया और कहा के आएने हिंद के मताब किसी भी मर्द औरत जि की कोशिच के दर्मयान यहां फैसला नहादे तैमियत का हामिल है अधालत ने फैसला वाजिद खान नामी अरजिगुदार की तरफ से रम्या के साथ शादी को लेकर दाहिर की गई थी इनके घरवालों का कहनाय के जबरतस्ती हिंदु लड़की रम्या की शादी मुस्लिम न मुझवान से शादी करना चाहती हूं लिहाद आदालत ने तारिकी फैसला सुनाते हुए कहा के बिला किसी जात मजब जबान के अगर कोई भी किसी बालिग मर्द्या लड़की शादी करना चाहते है तो इसे बिलकुल इजादर दी जाए और आगे यह भी कहा कि अगर बालि पिस यह सुजाता और सचीन चंकर मग्दूम ने दिया है कि मर्कजी हुकूमत ने का और अहम फैसला लेते हुए गरिबों को अनाज की किल्लत नहों इसके लिए बीपील करणवालों को मुप्चावल दाल दिया जा रहा था अब इसे बंद करने का फैसला मर्कज हुकूमत क की जानिब से लिया गया है लागडाउन कोरोना दोर में रेशन दुकानों के जरीर राशन दिया जा रहा था जो अब बंद कर सिर्फ रियासत की जानिब से दिया जाने वाला राचन ही मोहिया कराया जाएगा वैसे तो मोधी हुकूमत की जानिब से कही सारी स्कीमों योजन कर रहेगा देखते रहे हैं शुक्रिया अल्लाफिज